सुप्रभात बच्चों, आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे। कल मैं आपको पाठ पढ़ा रही थी चमत्कारी हांडा, यानी उस चमत्कारी हांडे में, यानी जो किस्नू किसान की पत्नी थी कमली, उसे कुछ पैसों की जरूरत पड़ी तो उसने दो चार सिक्के हांडे में डाल दिए और जैसे ही वो दुगने हुए, यानी वो दुगने हो गए और उनको निकालने के लिए वो जैसे ही वो झुकी तो वो स्वयं ही हांडे के अंदर गिर गई और अब बचाओ बचाओ चिल्लाने लगी। तो उसकी पुकार सुनकर के किस्नू किसान जो था वो दौड़ा है। आज हम उसके आगे पढ़ेंगे। कमली को हांडे के भीतर हाथ पांव पटकते देख वह आगे बढ़ा और दोनों हाथों से सहारा देकर उसने कमली को ऊपर खींचा। बाहर आकर कमली ने चैन की सांस ली। अब वो कमली जो थी वो हांडे के अंदर गिर गई थी। अब हांडे के भीतर वो हाथ पैर पटक रही थी और जैसे ही वो दोनों हाथों से सहारा देख करके उसने, किसान ने उस कमली को ऊपर खींचा और बाहर आकर कमली ने चैन की सांस ली। मुझे भी अब वो एक कमली जो उसकी पत्नी थी उसको तो निकाल लिया। अब क्योंकि उस वो चमत्कारी हांडा था, एक की जगह दो हो जाती, दो की जगह चार हो जाती, यानी वो हर चीज डबल हो जाती। तो जब कमली को निकाल लिया तो अब एक और कमली थी अंदर। मुझे भी, मैं अंदर रह गई, मुझे भी निकालो। आवाज सुनकर पति पत्नी चौंक उठे। भाई मैं भी तो रह गई हूँ अंदर, मुझे भी निकालो। आवाज सुनकर पति पत्नी एकदम चौंक गए। उन्होंने मुड़कर देखा तो हांडे से कोई और झांक रही थी। देख क्या रहे हो, निकालो ना मुझे यहाँ से। आवाज सुन किस्नू और भी चकित हुआ, यानी जो दूसरी दो कमली हो गई तो दूसरी कमली बोली मुझे भी निकालो। तो किस्नू के साथ वो आश्चर्यचकित हो गया। आवाज कमली की थी पर कमली तो खड़ी थी। आश्चर्य से मुंह खोले। तुम कौन हो? दोनों चिल्लाए। कमली हूं, पहचानती नहीं, मुझे जल्दी निकालो यहाँ से। किस्नू को सहायता करनी पड़ी। अब दो कमली थी सामने। ये देखो, ये किस्नू किसान है और ये हांडा है और ये देखो दो पत्नी खड़ी हैं, यानी एक कमली गिर गई तो एक कमली की जगह कितनी हो गई, दो कमली हो गई। तो कह रही थी भाई कमली मुझे पहचानते नहीं, मुझे जल्दी से निकालो। किस्नू को सहायता करनी पड़ी और अब दो उसके सामने कितनी कमली खड़ी थी, दो कमली खड़ी थी। किस्नू के घर में दो कमली हो गई। पहली कमली को दूसरी फूटी आंख नहीं सुहाती, दूसरी कमली पहली को देखकर जल भुन जाती। अब वो दोनों कमली हो गई तो एक कमली को दूसरी फूटी आंख नहीं सुहाती और दूसरी कमली जो है पहली को देख करके जल भुन जाती। अब दोनों आपस में खूब लड़ती, दोनों ही स्वयं को मालकिन मानती। एक कुछ आदेश देती तो दूसरी कुछ और चाहती। किस्नू की शांति नष्ट हो गई, घर नरक बन गया। पहले जो शांति थी उसके घर में वो नष्ट हो गई। ये दोनों कमली जो आपस में लड़ती रहती थी और दोनों ही स्वयं को मालकिन मानती, घर जो है नरक बन गया। वह कभी एक को समझाता, कभी दूसरी को मनाता, पर दोनों का झगड़ा निपटाने के फेर में वह दोनों के क्रोध का निशाना बन जाता। वह कभी एक कमली को समझाता, कभी दूसरी को मनाता, पर दोनों का झगड़ा जो है समाप्ति नहीं होता और उन्हें निपटाने के फिर में वह दोनों के क्रोध का निशाना बन जाता। वह बहुत परेशान हो गया था। तो बच्चों, आज तक के लिए यहीं तक काफ़ी है। धन्यवाद।